दिल्ली के मैडम तुसाद पहुंचे विराट कोहली ऐसा है उनका वैक्स स्टैचू भारतिय क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली ने मैडम तुसाद दिल्ली में विश्व जगत की अन्य लोग प्रिय हस्तियों के बीच प्रवेश कर लिया है राजदानी दिल्ली में स्थित मैडम तुसाद संग्रहाले में बुद्वार को कोहली के मुम के पुतले का अनावरण किया गया कोहली का यह पुतला उन्हें बल्लेबाजी करते हुए दर्शाया गया है उन्हें भारतिय क्रिकेट टीम की जर्सी में दर्शाया गया है हाला कि इसमें उन्होंने हेलमेट नहीं पहना है मरलिन इंटरटीनमेंस इंडिया प्राइवेट लिमिटेड के महा प्रबंधक और नेदेशक अंशुल जेन ने कहा हम सभी जानते हैं कि यहां क्रिकेट और क्रिकेट खिलाडियों के प्रती लोगों में किस प्रकार का जुनून है कोहली आज के क्रिकेट के स्टार है और विश्व भर में उनके फैंस की भरमार है इस प्यार के बढ़ने के कारण ही मेडम तो साथ दिल्ली में शामिल करना एक जरूरी फैसला हो गया अंशुल ने कहा कि कोहली के पुतले के निर्माण में 6 माह का समय लगा और 20 कलाकारों ने मिलकर उनके इस मून के पुतले को तयार किया इसके लिए उनके दो सावनाफ लिए गए और कई फोटो भी खीची गए उनका यह पोज उनकी उपलब्धियों को दर्शाता है अंशुल ने कहा कि पुतले की एक फोटो उन्होंने कोहली को भेजी थी जिसके देखकर भारतिय क्रिकेट टीम के कप्तान बेहत खुश हुए कोहली ने कहा मैं इसके लिए किये गए काम और प्रयास की सराहना करता हूँ मैडम तो साथ का मुझे चुनना जीवन का एक अतुलनी अनुभव है फैंट्स के प्यार और समर्थन कमें आभारी हूँ